अस्सलाम स्टूडेंट्स हमने कल चैप्टर नंबर एट को स्टार्ट किया था और इस चैप्टर के कुछ जो चैप्टर का आधा चैप्टर था हमने वो पढ़ लिया था। आज हम पढ़ेंगे नेक्स्ट हाफ़। तो काव्या और रोहन जब जो उन्होंने डिशेस धोए थे उसको कबर्ड में रखने जा रहे थे उस वक्त रोहन के हाथों से एक जैम का जो रेड रेड जार था वो टूट गया। फिर नीचे यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। Crash what a loud noise it made. It woke the baby from his nap and he began to cry. It woke mother from her nap. She picked up the baby and came into the kitchen. But she did not say, Oh, you have broken my red jam jar. तो जैसे ही वो जैम जार गिर गया तो उसकी इतनी तेज़ आवाज़ थी, उसकी मदर जो थी वो उठ गई और इसने बेबी को भी, उसके जो छोटे भाई थे वो उसको भी जगा दिया। उसकी माँ ने जल्दी से बेबी को उठाया और किचन के अंदर पहुँची तो देखा कि ज़मीन पर जो टूट कर गिर चुका है। उसने कहा, उन्होंने कहा कि तुमने तो मेरा रेड जैम का जो जार है वो गिरा दिया। She said, Oh, you have washed all the dishes. That's so sweet of you. Thank you, children. तो माँ ने और जब दूसरी तरफ़ देखा तो सब जो है वो साफ़ कर लिए थे, जितने भी पड़े हुए थे। जितने भी डिशेस, प्लेट्स एंड कप सब पड़े हुए थे, सबको साफ़ कर लिया था। तो माँ खुश हुई, कहा thank you children, बहुत शुक्रिया चिल्ड्रन कि तुम लोगों ने इसको साफ़ साफ़ कर लिया। Mother put the baby in the high chair and hugged Kavya and Rohan. माँ ने बेबी को चेयर पर रखा और काव्या और रोहन को गले से लगाया। देखिए यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बेबी को रखकर काव्या और रोहन को गले से लगा रहा है। Then she picked up a broom and swept the broken piece pieces away. फिर उन्होंने ब्रूम उठाया। ब्रूम कहते हैं झाड़ू को, हमारे ज़बान में जो, जो क्या कहते हैं, झाड़ू। झाड़ू उठाया और जो टूटे हुए शीशे थे उसको साफ कर लिया। She told Kavya and Rohan that she would make some cookies for them as a prize. माँ ने कहा काव्या रोहन तुम दोनों ने आज बहुत अच्छा काम किया है, यानी जो डिशेस रखे हुए थे, जो हमारे घर के बर्तन वगैरह जो रखे हुए थे बगैर साफ़ किए, उनको तुम लोगों ने साफ़ कर लिया। Thank you. मैं आज तुम लोगों को इसके बदले तुम्हारे लिए तुम्हारे जो पसंद का डिश है उसको बनाऊंगा। Kavya and Rohan were very excited. Kavya जब माँ ने ये कहा तो काव्या रोहन भी जाहिर सी बात है बहुत खुश हो गए। तो so mother took out a big bowl, some sugar, flour and three eggs. She mixed them together and put them in the oven to bake. Soon the round, crisp cookies were ready. तो उसके बाद माँ ने एक बाउल उठाया, बाउल में शुगर डाला, फ्लोर डाला और एग्स कुछ डाले और उन सबको ओवन में रख दिया। रखने के बाद कुछ देर के बाद मशीन में रख दिया, मतलब जिसमें रखने से खाना बन जाता है। तो कुछ दे, देर के बाद जब उन्होंने उठाया, जब उन्होंने निकाला तो वहाँ वहाँ पे एक बहुत ही मज़ेदार कुकी रेडी था, खाना रेडी था।
जिसको रोहन और काव्या खा सकते थे। तो वो क्या था उनका फेवरेट? एक छोटा सा बिस्किट टाइप का कुछ फ्लोर का बनाते थे। तो उसको माँ ने तैयार कर लिया और रोहन और काव्या के सामने सर्व कर दिया और काव्या और रोहन मज़े से खाने लगे। तो ये कहानी है हमारे चैप्टर नंबर एट का कि जिसमें बुक का जो है ये क्या था टाइटल, यहाँ से काव्या और रोहन खुश थे। तो ये हमारी कहानी ख़त्म हो गई। हम ज़रा क्वेश्चन ज़रा पढ़ते हैं। Answer these questions. Why was the house quiet? घर में इतनी खामोशी क्यों थी? क्योंकि सब सो रहे थे, माँ भी सो रही थी और उसकी छोटी बच्ची भी सो रही थी। What was the sink full of? Sink में क्या पड़ा हुआ था? सिंक में जो है आ, सामान पड़े हुए थे। ये दो ही क्वेश्चन हमने दिए हैं अभी, तो आप इस लेसन को रीडिंग करें और ज़रा क्वेश्चन को भी देख लें। इंशाल्लाह क्वेश्चन हम सब लिख के भेज देंगे आपको। हाफ़िज़।